Jai Hind Dosto, स्वागत है आप सबका मेरे न्यू वीडियो कॉन्सेप्ट में। और इस वीडियो कॉन्सेप्ट में मैं आपको बताना चाहूँगा हमारे रिस्क प्रोफाइल सोल्जर्स जो जान हमेशा हथेली पर रखते हुए और 24 घंटे देश की सेवा में तत्पर रहते हैं, उनके भत्ते, उनके risk Allowances किस कदर कम हैं बजाय किसी सिविल सर्वेंट के। तो दोस्तों, हम बात करेंगे सशस्त्र बलों के कर्मियों के भत्ते और उनके संशोधन के लिए मेजर जनरल सतवीर सिंह सेना मेडल द्वारा की गई एक रिक्वेस्ट के बारे में। जैसा कि आप मेरे विंड पर देख सकते हैं, एक तरफ मैंने डिटेल्स ऑफ Allowances का पोस्टर लगाया है, दूसरी तरफ मैंने मेजर जनरल सतवीर सिंह सेना मेडल की तरफ से जो ट्वीट किया गया है और रिक्वेस्ट की गई गवर्नमेंट से रिगार्डिंग टू भत्ते संशोधन करने के रिगार्डिंग, उसका पोस्टर लगा है। और बीच में आप देख सकते हैं मेजर जनरल सतवीर सिंह सेना मेडल साहब ने सिफारिश की है जवानों के risk Allowances IAS अधिकारी से अधिक होने चाहिए। देखें लिस्ट कितने होने चाहिए, J&K का कितना होना चाहिए, हाईट्यूड का कितना होना चाहिए, शिलोंग का कितना होना चाहिए, सियाचिन ग्लेशियर का कितना होना चाहिए, सबमरीन Allowances कितने होने चाहिए। और दोस्तों, ये इतिहास गवाह है, हक की लड़ाई लड़ने वालों की हमेशा जीत होती है। यदि आप हक की लड़ाई लड़ोगे तो जीत आपको जरूर मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो कॉन्सेप्ट में। दोस्तों, ये ट्विटर हैंडल का पेज है मेजर जनरल सतवीर सिंह सेना मेडल साहब का, और इन्होंने रिक्वेस्ट की है गवर्नमेंट से, Allowances for civil employees are far greater than armed forces personnels, जो कि इन्होंने अटैच किए, ये मैं आपको बाद में बताने वाला हूं। Government is requested to revise allowances of the armed force personnel to ensure that each allowances is as per degree of difficult of terrain and service conditions for all employees of the government of India. For consideration please. साहब ने जो मुद्दा उठाया है वो बिल्कुल एक जेन्युइन मुद्दा है। मैं आपको कहना चाहूँगा दोस्तों कि risk, बल्कि मैं कहूँगा हैवी risk प्रोफाइल यदि देखा जाए तो आर्मर्ड फोर्स पर्सनल बंदे जो देश की सेवा में 24 घंटे ऐसी जगहों पर तैनात हैं जहां पर इजीली सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल होता है, उनके Allowances और एक सिविल सर्वेंट के Allowances कितने डिफरेंस करते हैं वो यहाँ पे आपको मैं दिखाना चाहूँगा। Details of the Allowances, Jammu and Kashmir Allowances की बात करें तो आर्मर्ड फोर्स पर्सनल को सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये मिलता है under ministry of defence. And CAPF की बात करें तो पच्चीस हज़ार मिलता है अंडर एमएचए। और आईएएस और आईपीएस अधिकारी की यदि हम बात करें तो पचास हज़ार risk allowance मिलता है, जबकि ये डायरेक्ट पब्लिक डीलिंग में रहने वाले अधिकारी हैं और वो सोल्जर्स जो कि पब्लिक डीलिंग में ना होके डायरेक्ट टेररिस्ट डीलिंग में होते हैं, जहां पर कि 100 and plus risk, heavy risk होता है। आगे देखते हैं शिलोंग Allowances की बात करें। शिलोंग Allowances में Armed Forces personnel को जीरो रुपये अलाउंस मिलता है, जबकि CAPF को दस हज़ार रुपये प्लस एचआरए और आईएएस और आईपीएस अधिकारी की बात करें तो पचास हज़ार से सत्तर हज़ार रुपये प्लस हाउस रेंटल अलाउंस अतिरिक्त रूप से मिलता है, डबल, वो भी डबल हाउस रेंट। उसके बाद हाई अल्टीट्यूड, सियाचिन और सबमरीन Allowances की बात करें तो सर्विसेज में आर्मर्ड पर्सनल, आर्मर्ड फोर्सेस की बात करें तो Allowances मिलते हैं इकतीस हज़ार पाँच सौ under Ministry of Defence and all central cadre for the service in hard areas like Shillong. It is important to note the hard area difference between Siachen minimum temperature 30 degree centigrade and hill station like Shillong rupees 50,000 to 70,000 under MHA. कितना डिफरेंस है इन Allowances में। यदि मेरा मानना यह है कि जो बात मैं कह रहा हूँ हैवी risk प्रोफाइल की बात जहां मैं कर रहा हूं, तो मेरा मानना यह है कि आईएएस अधिकारी या आईपीएस अधिकारी भी इस बात को मानने के लिए एग्री होंगे कि हाँ, सोल्जर हमारे वास्तव में ही हैवी risk में होते हैं, उनको Allowances, एडुकेट Allowances मिलने चाहिए। और एडुकेट का मतलब है कि यदि risk प्रोफाइल की बात करें तो यदि सबसे बड़ी risk प्रोफाइल वो है तो सबसे बड़ा अलाउंस भी उन्हीं का होना चाहिए। और अच्छी पहल है मेजर जनरल सतवीर सिंह सेना मेडल साहब की तरफ से, और सभी आर्म पर्सनल को इसका सपोर्ट करना चाहिए। That's all for in this video. Jai Hind.